डियर स्टूडेंट्स, अब हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज थ्री बी की प्रॉब्लम्स। नाइन्थ क्वेश्चन का बी पार्ट देखिए बेटा। इसमें आपको ये बताना है कि ये जो थ्री नंबर्स हैं सिक्स, एट और टेन, ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट हैं या नहीं। तो इसमें कंडीशन होती है बेटे कि जो दो सबसे छोटे नंबर हैं उनके स्केयर का सम अगर बड़े नंबर के स्केयर के इक्वल आता है तो जो आपके पास गिवन थ्री नंबर्स हैं ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स कहलाते हैं। ठीक है ना। यहाँ पे अगर आप ए को सिक्स लेते हैं, बी को एट लेते हैं और सी को टेन लेते हैं, तो पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स के लिए क्या कंडीशन है, A square plus B square का जो सम है वो किसके इक्वल होना चाहिए, सी स्केयर के इक्वल होना चाहिए। ठीक है ना। यहाँ पे ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है। इस तरह से जो तीनों नंबर हैं ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स होते हैं। ठीक है। स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग आपको टेंथ क्वेश्चन में डायगोनल की लेंथ निकालनी है और यहाँ पे एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रही है। तो इसमें आप बेटा पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हैं। आपको पता है पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग ये सबसे बड़ी जो साइड होती है नब्बे डिग्री के ठीक सामने वाली साइड को आप हाइपोटेन्यूज कहते हैं। एक साइड परपेंडिकुलर होती है और दूसरी साइड बेस होती है। तो ए सी साइड का जो स्केयर है वो किसके इक्वल होगा, A B square plus B C square. जैसे आप ये गिवन वैल्यूज़ पुट करते हैं तो वहाँ से आप जो डायगोनल है उसकी लेंथ को निकाल सकते हैं। तो सिंप्लीफाई करने के बाद यहाँ पे जो डायगोनल्स है, ए सी का स्केयर किसके इक्वल आ रहा है, हंड्रेड, और जैसे आप हंड्रेड को आप टेन का स्केयर लिखते हैं, सिंप्लीफाई करने के बाद ए सी की वैल्यू है वो टेन मीटर के इक्वल आ जाती है। ओके, इलेवेंथ क्वेश्चन का सी पार्ट देखिए। यहाँ आपको नाइन्टी फाइव का स्केयर निकालना है। बेटा ऐसे नंबर का स्केयर निकालना आसान होता है दूसरे मेथड से जिसके लास्ट में जो यूनिट डिजिट है वो फाइव है। ठीक है ना। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो फाइव होता है उसका स्केयर आप निकालेंगे, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। इसके बाद जो नेक्स्ट डिजिट यहाँ पे बचता है टेंस प्लेस पे, जैसे नाइन है, नाइन को अगले वाले नंबर से आप मल्टीप्लाई करते हैं, नाइन को टेन से आप मल्टीप्लाई करेंगे, टेन नाइन जा नाइन्टी। ठीक है, तो नाइन्टी फाइव का स्केयर क्या हो जाएगा, nine thousand twenty five. Twenty five को आप राइट हैंड साइड में लिखेंगे और नाइन्टी को आप लेफ्ट हैंड साइड में लिखेंगे। इस तरह से आप ऐसे नंबर्स का जो स्केयर है वो निकाल सकते हैं जिसके लास्ट में यूनिट डिजिट फाइव होता है। ट्वेल्व क्वेश्चन को देखिए, हम चेक करेंगे अगर कोई नंबर इवन है तो इवन नंबर का स्केयर बेटा इवन नंबर होता है और ओड नंबर का स्केयर ओड नंबर होता है। ठीक है बेटा, अब हम रिवाइज करेंगे एक्सरसाइज थ्री सी की प्रॉब्लम। टॉपिक है स्केयर रूट्स। ये सिंबल होता है स्केयर रूट का। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन देखिए ए पार्ट में, जैसे if eight into eight is equals to sixty four, ठीक है ना, अगर एट स्केयर सिक्सटी फोर होता है तो सिक्सटी फोर का स्केयर रूट क्या होगा, एट के इक्वल होगा। इसी तरह फिफ्टीन स्केयर अगर टू ट्वेंटी फाइव होता है तो टू ट्वेंटी फाइव का स्केयर रूट क्या होगा बेटा, फिफ्टीन के इक्वल। ओके, इसी तरह नेक्स्ट पार्ट में आप देखिए दो नंबर का स्क्वायर नजर आ रहा है आपको, ठीक है, two into three into five into two into three into five, ये नाइन हंड्रेड होता है। तो नाइन हंड्रेड का स्क्वायर रूट क्या होगा, एक ही नंबर आ जाए क्योंकि ये दो बार उसका स्क्वायर है, तो एक ही बार लेंगे इसको आप, two into three into five, two three जा सिक्स, सिक्स फाइव जा थर्टी। ओके, सेकेंड क्वेश्चन में आपको बताना है state the number of digits in square root of the following numbers, कि ये जो नंबर है इनके स्क्वायर रूट में कितने डिजिट होंगे। तो बेटा हम सबसे पहले यहाँ पे बार लगाते हैं राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड की तरफ, इस तरह से, ठीक है ना। जितने बार होते हैं उतने नंबर ऑफ डिजिट्स होते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए फोर फोर के ऊपर बार लगा एक, तो इसका मतलब इस नंबर के स्क्वायर रूट में केवल एक ही डिजिट होगा, क्योंकि आपको पता है फोर का स्क्वायर रूट क्या होता है, टू, और टू क्या है, एक ही डिजिट होता है, one digit. Okay, third question में इस नंबर का आपको स्क्वायर रूट निकालना है। तो आप देखिए यहाँ पे टू टू टाइम आया हुआ है, थ्री भी टू टाइम आया हुआ है और फोर भी टू टाइम, तो एक एक बार इनको ले सकते हैं, उसका होल स्क्वायर आप ले सकते हैं, two into three into four का होल स्क्वायर। तो इस नंबर का स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, इस स्क्वायर से स्क्वायर रूट से ये कैंसिल हो जाएंगे आपस में, ये स्क्वायर से स्क्वायर रूट, तो इनकी जो मल्टीप्लिकेशन है वो गिवन नंबर का स्क्वायर रूट हो जाएगा, two into three into four, two three जा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, ऐसे नंबर का स्क्वायर रूट हो जाएगा। इसी तरह ई पार्ट में आप इनके फैक्टर कर लेंगे, वन फोर्टी फोर के दो फैक्टर हो जाएंगे, ट्वेल्व का स्क्वायर होता है twelve into twelve, a raised power four को a square into a square, b square को b into b, c square को सी इंटू सी। इस तरह से इसको twelve a square b c into twelve a square b c, ये क्या हो जाएगा, twelve a square b c का होल स्क्वायर। और जैसे आप इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो स्क्वायर से स्क्वायर रूट खत्म हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा यूजिंग एक्सपोनेंट्स, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, twelve a square b c, ये आपका आंसर आ जाएगा। बेटा फोर्थ क्वेश्चन में आप देखेंगे कि फैक्टराइजेशन मेथड से किसी नंबर का स्क्वायर रूट आप कैसे निकाल सकते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, जो गिवन नंबर है उसके आप प्राइम फैक्टर्स निकालेंगे, ठीक है ना, इस तरह से, और बाद में उस नंबर का स्क्वायर रूट लेंगे। अब यहाँ पे देखिए थ्री है वो फोर टाइम्स आया हुआ है और सेवन टू टाइम आया हुआ है, ठीक है ना। तो इसको आप क्या लिख सकते हैं, three into three into seven का होल स्क्वायर। और जैसे आप इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो सिंप्लीफाई करने के बाद यही इन्हीं नंबर्स की प्रोडक्ट आ जाएगी, थ्री थ्री जा नाइन और नाइन सेवन जा sixty three. So given number का स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, square root of three thousand nine hundred sixty nine, वो किसके इक्वल आ जाएगा, सिक्सटी थ्री के इक्वल आ जाएगा। अब बेटे फिफ्थ क्वेश्चन का ए पार्ट देखिए, आपको इस रिजल्ट को सिंप्लीफाई करना है, square root of a square into b raise to power four. तो आप क्या कर सकते हैं, ए स्क्वायर को ए इंटू ए लिखेंगे और b raise to power four को b square into b square और सारे का स्क्वायर रूट। जब आप सिंप्लीफाई करेंगे तो ये किसके इक्वल आ जाएगा, square root of A B square into A B square. तो ये क्या हो जाएगा, ए बी स्क्वेयर का होल स्क्वेयर और सारे का स्क्वेयर रूट। तो स्क्वेयर रूट से स्क्वेयर खत्म हो जाएगा इसका, तो ये रिजल्ट आ जाएगा A B square. Okay, seventh question में देखिए स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पे एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रही है और आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो आप इसमें क्या करेंगे बेटा, पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। ए सी का स्क्वायर किसके इक्वल हो जाएगा, A B square plus B C square, ठीक है ना, और उनका सम आप लेंगे। तो सिंप्लीफाई करने के बाद ए बी की क्या वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे, फाइव सेंटीमीटर। ओके, तो इस वीडियो में बेटा बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम एक्सरसाइज थ्री डी की प्रॉब्लम्स रिवाइज करेंगे। Okay, thank you.